अगर आपका बजेट 6 लेक है और आप एक हैच्च बेक कार की तरफ देख रहे हो तो आज के इस वीडियो में हम आपको बेस्ट 5 हैच्च बेक कार्स बताएंगे जो अंडर 6 लेक आपके लिए बेस्ट आप्शन हो सकती है एंड येस गाइस ये जो हैच्च बेक कार्स का सेग्मेंट है उनकी प्राइसे रेंज होती है फ्रॉन 3 लेक टू 10 लेक तो हमने हर एक प्राइस रेंज के अनुसार हर एक हैच्च बेक सेग्मेंट के उपर डीटेल वीडियो बना चुके है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप् जरूर से किजिएगा तो लेट्स टाड़ टूड़ीव वीडियो तो दोस्तों चलिए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं पांचवे नंबर से एंदे नंबर 5 इस मारुतिय सुद्यू की सिलैरियो एक्स अब दोस्तों इस लिच्ट में हमने सिलैरियो एक्स को लिया है Celerio को इसलिए नहीं लिया है क्योंकि Celerio X के base variant में भी आपको features थोड़े से अच्छे दिखने को मिल जाता है और यहाँ पर compared to Celerio, Celerio X के dimensions भी थोड़े से ज्यादा है तो आपको comfort में थोड़ा सा बैतरीन दिखने को मिल जाएगा पर अगर हम C&G की बात करें, तो Celerio X में आपको C&G variant दिखने को नहीं मिलता है जो आपको Celerio में दिखने को मिल जाता है but according to our opinion, अगर आपको एक C&G car ही चाहिए then compared to Celerio, Wagon R is really good option for you तो आप बात करते है Celerio X की now the Celerio X is powered by 1 liter engine which is mounted with 5-speed manual and 5-speed automatic transmission and यहाँ पर इस engine में आपको तकरी बन 21 km per liter की mileage भी देखने को मिल जाती है so let's talk about the prices now यहाँ पर total 8 variants available है and जिनके prices range होती है from 4.9 lakhs to 5.6 lakhs तो आप दोस्तों बात करें dimensions and features की तो हमने हमारे हर वीडियो की तरह इस वीडियो में भी पांचों कार discuss करने के बाद उनके dimensions and features को detail में compare किया है so आपको एक basic idea आजाएगा कि किस कार में premium features ज्यादा available है and किस कार में features तोड़ा से कम available है so वो पार्ट इस वीडियो का सबसे important पार्ट होगा so वो पार्ट आप भूलके में miss out मत करना तो चलिए अब बात करते हैं चौथे नमबर की now the number 4 is Datsun Go अब गाइस Datsun Go इस segment की इकलोती ऐसी कार है जिसमें आपको CVT automatic transmission का option देखने को मिल जाता है and अगर हम Datsun Go को Celero X से compare करे तो यहाँ पे आपको features तो ज्यादा देखने को मिलते ही है बट साथ ही साथ comfort भी बहुत ही बहतरीन देखने को मिल जाएगा अब मैं बात करूँ Datsun Go के engine specifications की it is powered by 1.2 liter petrol engine which is meted to 5 speed manual and 5 speed automatic transmission and इस कार में आपको अप्रोक्स 19 km अपलिटर की claimed mileage देखने को मिल जाती है Datsun Go की prices की बात करूँ तो इस कार की X showroom prices range होती है from 3.9 lakh to 6.4 lakh Now the number 3 is Hyundai Grand i10 अब दोस्तों Grand i10 compared to Celerio X and Datsun Go आपके लिए काफी अच्छा option हो सकता है बट यहाँ पर इस कार को अमने 3rd rank पे इसलिए रखा क्योंकि इस कार में आपको automated transmission का option देखने को नहीं मिलता है जो इस कार की सबसे बड़ी downside है अब बात करते हैं इसके engine options की तो it is powered by 1.2 liter engine which is meted with only 5-speed manual transmission और इस engine में आपको 18.9 km per liter की claim mileage देखने को मिल जाती है अब prices की बात करें तो it is available in only 2 variants जिनकी prices अब अब इस screen पे देखी सकते हो तो दोस्तों यहाँ पे दूसरे नंबर पे आ रही है मारूती सुसुकी वेगेनर अब of course guys compare to Grand i10 वेगेनर में आपको थोड़े से कम features देखने को मिलते है बट वेगेनर को Grand i10 से आगे इसलिए रखा क्योंकि यहाँ पे आपको वेगेनर में सबसे पहले तो automatic transmission का option देखने को मिल जाता है जो आपको Grand i10 में देखने को नहीं मिलता दूसरा reason है CNG engine यहाँ पे आपको मारूती सुसुकी वेगेनर में CNG engine भी देखने को मिलता है यहाँ पे आपको वेगेनर में कई सारे variants के options देखने को मिल जाते है on the other hand Grand i10 में सिर्फ 2 variants अवेलेबल है यहाँ पे वेगेनर में आपके लिए काफी सारी choices अवेलेबल है अब मैं बात करूं engine specifications की तो यहाँ पे वेगेनर में total 3 engine options अवेलेबल है 1 liter petrol engine, 1.2 liter petrol engine and 1 liter CNG engine जिसके specifications आप अब इस screen पे देखी सकते हो अब मैं बात करूं वेगेनर के prices की तो वेगेनर की एक शोरूं prices range होती है from 4.4 lakh to 5.9 lakh including petrol and CNG engine तो यहाँ पे आपको सब भी ही variants under 6 lakh देखने को मिल जाते है तो चलिए guys अब फाइनल ही बात कर लेता है पहले नंबर की and it is Hyundai Centro अब दोस्तो Hyundai Centro को पहले नंबर पे रखने के total दो reasons है the first one is features compared to other cars Hyundai Centro में आपको almost सभी features लेखने को मिल जाते है and the second reason is variants दोस्तो Hyundai Centro कई सारे variants में available है तो अगर आपका budget थोड़ा सा कम भी है तो Hyundai Centro आपके लिए काफी अच्छा option हो सकता है तो चलिए अब बात करते है इसके engine options की तो it is powered by 1.1 liter petrol and CNG engine petrol engine is meted with 5-speed manual and 5-speed automatic transmission and CNG is only meted with 5-speed manual transmission अब बात करते है इनके prices की तो Hyundai Centro is available in total 11 variants जिनकी prices अब अब इस screen पे देखी सकते हो तो चलिए दोस्तों अब इस वीडियो के सबसे important part को cover कर लेते है comparison of features तो पहले हम safety features को compare करेंगे उसके बाद entertainment and technological features को compare करेंगे तो यहाँ पे immobilizer, central locking system, keyless entry, dual airbags, ABS with EBD and front parking sensors यह जो safety features है आपको सब्भी ही cars पे देखने को मिल जाते है fog lamps आपको Datsun Go के अलावा सब्भी cars पे देखने को मिल जाता है यहाँ पे impact sensing auto door unlock सिर्फ centro and grand i10 में ही available है speed sensing auto door unlock, centro, wagoner and Datsun Go में देखने को मिल जाता है यहाँ पे सबसे important safety feature vehicle dynamics control सिर्फ Datsun Go में ही available है और किसी भी car में आपको यह feature देखने को नहीं मिलता तो चलिया गाइस अब सब्भी cars के entertainment features को compare कर लेते है तो यहाँ पे touchscreen infotainment display Cilero X के अलावा आपको सब्भी cars में देखने को मिल जाती है जो Cilero X का सबसे बड़ी downside है क्योंकि यह जो feature है आजकल सब्भी cars में देखने को मिल जाता है तो I think Marudhi को भी अब Cilero X में यह feature implement कर देना चाहिए और और भी कई सारे entertainment feature की comparison आप अब इस screen पे देखी सकते हो Now guys let's compare the comfort features तो आप पे rear AC vents सिर्फ Centro and Grand i10 में ही available है Air purifier आपको सिर्फ Centro में ही देखने को मिलता है On the other hand Cooled Glow Box सिर्फ Grand i10 में ही available है So in short premium comfortable features आपको सिर्फ Hyundai की cars में ही देखने को मिल जाता है And I think कि because of the small but premium features Hyundai के sales report हमेशा ज्यादा होते है And guys आप हमें comment करके जरूर से बताओ कि अगर आप car लेने जाते हो तो क्या आप rear AC welds या फिर air purifier जैसे features देखते हो Do let us know in the comment section So guys let's compare the dimensions now अब यहाँ पर सबसे ज्यादा length and ground clearance Detson Go का है Width की बात करो तो सबसे ज्यादा width Grand i10 की है 1660 mm And height and boot space की बात करे तो सबसे ज्यादा height and boot space मारत तो Suzuki Wagon R की है So guys यह थी वो 5 best hatchback cars जो under 6 lakh आपके लिए best option हो सकती है So दोस्तों यह था आज का detailed video अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो पे comment करके जरूर से बताना And साथ ही साथ वीडियो को share भी जरूर से कर दीजेगा Thanks for watching our video guys तब तक के लिए goodbye and take care So